अलो अब्रवन कैसे हूँ, I hope कि आप सबी लोग ठीक होंगे, मैं हूँ भी सेक और आप देख रहे हैं, Study with the BC अगर आपका भी पेपर है, इंडिनेवी, एमार, इससार और डबलेगा, इसी दिसंबर में और आप तयारी कर रहे हैं, और आपको कुछ चीजें कन्फ्यूज कर रही हैं, परिसान कर रही हैं, तो आप कोई भी डाउट के लिए पूछ सकते हो मुझे, कहाँ पे टेली ग्राम पे आकर पूछ सकते हो, जो भी डाउट्स हैं, वो क्लियर करने की उखसिस करूँगा, मैं, साथी साथ कुछ questions हैं, जो कि previous exams में हैं आए हुए, तो वो भी मैं आप लोग को दूँगा वहीं पे साथी साथ, आप an academy classes भी जोइन कर सकते हो मेरी, ठीक है, उसके थुरू आपको पता भी चल जाएगा कि कैसे आपको जोइन करनी है classes, ठीक है, ये दो-तीन चीजें जो कि ग percentage जादा डाल दिया था और उसके बाद वो पूछ रहें लगातार कि क्या उनको जाना चाहिए exam देने, क्या आप वो paper देने जाएंगे तो उनको बाहर नहीं किया जाएगा, भाई आपको clearly बता दू कि जब आपका verification होगा, तो verification के time पे percentage अगर match नहीं करते हैं, तो वहाँ प कुछ जाने वाला भी नहीं है, वैसे भी आपको पता है कि अगर आपने जादा percentage दिया है, और उसके अधार पे आपका shortlisted हुआ है, तो आप वैसे ही eligible नहीं हो उस चीज के लिए, ठीक है, तो अगर आप जाते भी हो, तो आप clear कर लेते हो, just 0.1%, अगर आप clear कर लेते हो paper भी और यह सारी चीज़े, फिर भी आप eligible नहीं होंगे और फिर भी वो बाहर ही कर देंगे, तो उससे better है मत जाओ, उसके बाद अगर बात करें, दूसरी चीज जो है काफी important है, वो यह है कि कुछ लोग पूछ रहे हैं, तो डो मिसाइल का लेना देना है, बिलकुल लेना देना दूसरी उसलिए important है आपके लिए, क्योंकि इससे पता चल दिए कि आप कहा के निवाजी और कहा से रह रहे हो, तो जैसे कि आप महरास्त्रा से हूँ, आपने महरास्त्रा से ही apply किया था, तो आपको हो महरास्त्रा की ही domicile चाहिए होगी आपकी कहीं और की नहीं, ठीक है, इस तरीके से चीज़े हैं और उसके बाद कुछ लोग पूछ रहे थे जो कि ये वी काफी इंपॉर्टन है कि क्या सारे ओरीजिनल डॉकुमेंट्स लेकर जाना है तो ऐसा कुछ नहीं है सभी डॉकुमेंट्स ओरीजिनल नहीं होना चाहिए आपको अभी अभी फिलाल के आपको पूछ सकते हो मैं क्लियर कर दूँगा अभी के लिए यह सारी चीजे थी यह सारी डॉट्स आपके आ रहे थे जो कि मैंने क्लीर कर दिया हो अभी आपके मन में को यौड आउट है कमेंट सेस्टन में कमेंट करें जरूर पूछ लेना इस वीडियो में यहीं बता ना था होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दिना सेर करना अपने दोस्तों के साथ और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिना आपको बता दू रक्षक एंड वन 2022 के लिए एक नया बैच को स्टार्ट हो रही है फॉर्स्ट ओप दिसंबर से और इसकी इंडिंग डेट होगी 31st ओफ मार्च यानि एक दिसंबर से 31 मार्च तक यह चलेगी एडुकेटर साब की स्क्रिन पर है और साथ ही साथ दूसरी बैच कोस है विक्रमा दित्या यह डीटेल्ड कोस्ट गार्ड बैच कोस 2022 के लिए होगी नेक्स्ट मंथ कोस्ट गार्ड की वेकंसिस भी आ जाएंगी और इसी को ध्यान में रखते हुए यह डीटेल बैच कोस निकाली जा रही है यह फॉस्ट दिसंबर से सुरू होगी और फॉस् इस प्राइड को सब्सक्रिप्स निकाल बैच के लिए यहां पर क्या होगा बिनेफिक्स क्या होंगी इसमें प्राइड एड़ेटी दी जाएगी आप लोगों को रेज हैंड फीचर यानि कि आप रेज हैंड करके और कुछ पूछना चाहते हो तो यह आपको मिल जाएगा इन आसका डाउट फीचर यानि जो आप डाउट पूसते हैं उसमें प्राइरिटी आपको दी जाएगी और प्लस में जो भी बैनेफिक्स मिलते हैं फायदे मिलते हैं वो आपको मिलेंगे अब अगर आपको मैं बताओं कि कितने टाइम तक यानि कितने डिवेशन तक आप लेते हो कोस तो क्या प्राइजिंग है 6 मंत का सब्सक्रिप्शन लेने पे आपको देने होगे 7,040 रुपे अगर आप आइकॉनिक लोगे तो 8448 रुपे सेम अगर ऐसे ही मैं बताऊं 12 मंत का तो यहां देख सकते हो यह प्राइजिंग अगर आप वहीं आइकॉनिक में लेते ह यह प्लस के लिए सिंपल और अगर आप आइकॉनिक वाला लेते हो फीचर तो आपको इतना पड़ेगा और साथी साथ एक चीज़ बता दू यहां पर दिया गया है यूज एडुकेटर कोड टू गेट अडिशनल 10% डिसकाउंट डाट मिन्स कि अगर आप मेरा कोड यह भी स्टेडी 10 10% डिसकाउंट आपको मिल जाएगी और जॉइन कर सकते हो सेम वैसे ही एरफोस नेवी कोश्ट गार्ड के लिए भी है तो जाओ फायदा उट हो डिस्क्रिप्शन में लिंक एवलेबल है लेट्स क्रैक इट